नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Gupta dot com kitchen में। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी जो घर में ही पड़े कुछ सामान से बन कर के तैयार हो जाता है और ये बहुत ही झटपट और आसान तरीके से बनता है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसको बनाना। और दोस्तों, उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरी रेसिपी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू ले लिए हैं, जिसको कि कद्दूकस कर लिया है। तो कद्दूकस इसे हमें बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट करना है और इसे ग्रेट करते ही हम पानी में डाल देंगे ताकि आलू जो है काले नहीं पड़े। तो इसको दो से तीन बार ही हम अच्छे से धो लेंगे ताकि आलू में जितना भी स्टार्च होगा वो निकल जाएगा। तो ये देखिए, आलू को मैंने बहुत अच्छे से दो तीन पानी धो के साफ़ कर लिया है। पानी एकदम हमारा अच्छे से साफ़ हो चुका है, मतलब कि आलू में जितना भी स्टार्च था वो निकल गया है। तो अब चलिए आलू को हम इस तरह से निचोड़ लेते हैं ताकि इसमें जितना भी पानी है वो अच्छे से निकल जाए। तो हाथों से इस तरह से दबाते हुए इसको खूब अच्छे से निचोड़ लीजिएगा ताकि पूरी तरह से इसमें से पानी निकल जाए। तो आलू के जो लच्छे हैं वो एक एक करके एकदम अलग अलग हो चुके हैं। पानी बहुत अच्छे से मैंने निचोड़ लिया है। अब यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है जिसमें कि एक चम्मच के जितना तेल को गरम कर लिया है। तो तेल गरम हो जाने पर इसमें हम थोड़ा सा सरसों के दाने डाल देंगे, थोड़ा सा जीरा डाल दिया है और इसे कुछ सेकेंड के लिए हम पका लेंगे। और इसी के साथ यहाँ पर मैंने सफ़ेद तिल डाल दिया है आधा चम्मच, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा नाश्ते में। तो इसे हम चटका लेते हैं ताकि जितने भी हमने तड़के डाले हैं वो अच्छे से चटक जाए। उसके बाद में एक छोटे साइज़ का प्याज ले लिया है जिसको कि इस तरह से बारीक बारीक लंबाई में कट कर लिया है। दो हरी मिर्ची को बारीक काट के डाल दिया है। तो अभी प्याज को हम थोड़ा सा भून लेते हैं ताकि इसका जो कलर है प्याज का हल्का सा गुलाबी हो जाए। तो देखिए प्याज अच्छे से भुन चुका है, इसका जो कलर है बहुत अच्छे से गुलाबी हो चुका है। तब इसमें हम ग्रेट किए हुए आलूओं को डाल देते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं ताकि तड़का जो है नीचे से जले नहीं। और जैसे ही ये सारी चीज़ें मिक्स हो जाएँगी तब इसमें हम कुछ पाउडर मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाल देते हैं, धनिया का पाउडर डालेंगे आधा चम्मच से कम, और आधा चम्मच इसमें हम डालेंगे चाट मसाला का पाउडर। थोड़ा सा यहाँ पर डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर और गरम मसाला का पाउडर डालेंगे। तो गरम मसाला का पाउडर हम बहुत थोड़ा सा ही डालेंगे।
तो अब इन सभी मसालों को हम आलूओं के साथ में मिक्स कर लेते हैं और यहीं पर हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसमें हम दो से तीन चम्मच के जितना पानी डालेंगे ताकि आलू हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर लेंगे या फिर लो कर लीजिएगा और इसे कवर करके पका लीजिएगा ताकि आलू जो है अच्छे से पक जाए, सॉफ्ट हो जाए ये पूरी तरह से। तो फिलिंग को पकते हुए तीन से चार मिनट हो चुका है और तीन से चार मिनट में ये जो हमारा आलू है बहुत अच्छे से सॉफ्ट होकर के तैयार हो चुका है और इसे मैंने कवर कर दिया था तो ये बहुत ही जल्दी से सॉफ्ट हो गया है। तो अभी इसको हम छोड़ देते हैं ऐसे ही ताकि ये जो हमारा फीलिंग है अच्छे से ठंडा हो जाए। तो जब तक स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक चलिए हम एक स्लरी बना लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने दो चम्मच के जितना मैदा ले लिया है। मैदे की जगह पर आप गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। थोड़ा सा कुटी हुई लाल मिर्ची डाल दिया है। बारीक काट के हम कड़ी पत्ता इसमें डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे और इन सभी को खूब अच्छे से सूखे में ही मिला लेंगे ताकि ये जो सारी चीज़ें हैं आटे में खूब अच्छे से मिल जाएं। उसके बाद में इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करते हुए पानी डाल के इसका एक घोल बना करके तैयार कर लेंगे। तो घोल ना तो हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा बनाना है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला बनाना है। मीडियम सा घोल बना के हम तैयार कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरह से। तो ये हमारा घोल बन करके बिल्कुल तैयार हो चुका है और इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं हैं। तो इसी तरीके का हमें घोल बना करके रख लेना है। इधर हमारा स्टफिंग भी ठंडा हो चुका है। तो अब चलिए इसकी हम बॉल्स बना लेते हैं। तो बॉल्स हम थोड़े से छोटे-छोटे साइज के ही बनाएंगे, जैसे कि नींबू होता है, बिल्कुल नींबू के जितना ही इसको हम बड़ा सा बना करके तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से सारे ही स्टफिंग का हम बॉल्स बना करके रख लेते हैं। तो जो हमारा नाश्ता है बहुत ही कम तेल में बन करके तैयार हो जाता है, बिल्कुल भी तेल सोख नहीं करता है। तो सारे ही बॉल्स को मैंने बना के एक साइड में रख लिया है और यहाँ पर मैंने ब्रेड के कुछ स्लाइसेस लिए हैं। तो मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड लिया है, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर एक बर्तन में मैंने पानी ले लिया है। एक ब्रेड को हम इसमें डीप करेंगे और तुरंत ही इसको पानी से हम बाहर निकाल लेंगे और फिर इसको इस तरह से दबा दबा के इसमें जो पानी है ब्रेड में उसको हम इस तरह से निचोड़ देंगे ताकि जितना भी इसमें पानी है वो बाहर निकल जाए। और इसको हमें पानी में ज़्यादा देर तक ब्रेड को छोड़ना नहीं है, बस डिप करना है और तुरंत ही इसे हमें निकाल लेना है। उसके बाद में ब्रेड के बीच में हम स्टफिंग को रखेंगे।
और इसको हाथों से इस तरह से खूब अच्छे से दबा देंगे। तो क्योंकि ब्रेड जो है काफ़ी सॉफ्ट हो गया है तो ये बहुत अच्छे से इस तरह से सेट हो जाएगा। और इसको हल्के हाथों से इस तरह से दबा देंगे ताकि थोड़ा सा चपटा हो जाएगा। तो अगर इसमें थोड़ा सा इधर से आपको एक किसी भी साइड से क्रैक दिख रहा होगा तो इसको अच्छे से हाथों से इस तरह से सेट कर दीजिएगा। ये बहुत ही आसानी से हो जाता है। और बाकी के सारे नाश्ते को हम एक ही तरह से स्टफ़ कर कर के तैयार कर लेते हैं। तो देखिए, सभी नाश्ते में मैंने स्टफिंग भर ली है। तब एक नाश्ते को हम उठाएँगे और उसको हम इस घोल में डिप कर देंगे खूब अच्छे से, ताकि खूब अच्छे से नाश्ते के ऊपर ये घोल का कोटिंग हो जाए। और उसके बाद में इसको हम गरम तेल में डाल देंगे फ्राई होने के लिए। तो यहाँ पर मैंने तेल को मीडियम गरम कर लिया है। मीडियम गरम तेल में एक एक करके नाश्ते को हम डाल देंगे फ्राई होने के लिए। तो नाश्ते को उठाएँगे, घोल में डीप करेंगे और इसको तेल में डालेंगे फ्राई होने के लिए। तो इसको कुछ देर के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। उसके बाद में इसकी साइड को हम इस तरह से पलट देंगे और पलट के इसकी दूसरी साइड भी हम इसको सेक लेंगे ताकि ये खूब अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो इसको सेकने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी से क्रिस्पी होकर के तैयार हो जाते हैं और ये बहुत ही कम तेल में बन कर के तैयार होता है, बिल्कुल भी ज़्यादा तेल नहीं सोखता है। तो दोनों साइड से हमारा जो नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन कर के तैयार हो चुका है, इसका कलर भी बहुत अच्छा आ चुका है। तो अभी चलिए इसको हम बाहर निकाल लेते हैं और कलची को हम इस तरह से थोड़ा सा तिरछा कर देंगे ताकि इसमें जो तेल है एक्स्ट्रा वो कढ़ाई में वापस चला जाए। और इसके अंदर जो फीलिंग है वो बहुत ज़्यादा चटपटी बन करके तैयार हुई है, ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बना है। तो चलिए सभी नाश्ते को हम निकाल करके सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है, घर में ही रखे कुछ सामान से। तो आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.